नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में बड़े स्तर पर प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों का तबादला और प्रमोशन, नियोजित शिक्षकों के लिए सक्षमता परीक्षा की जारी हुई तिथि, Bihar की महिला पुलिस कर्मियों को जल्द मिलेगी राहत, Subhash Chandra Bose जयंती के अवसर पर CM Nitish ने दी भावभीनी श्रद्धांजलि, रवि शास्त्री और शुभमन गिल को आज बीसीसीआई करेगा सम्मानित। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में बड़े स्तर पर प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों का तबादला और प्रमोशन। Bihar में इस वक्त बड़े स्तर पर आईएएस अधिकारियों और Bihar प्रशासनिक सेवा के अठारह अधिकारियों के तबादले और प्रमोशन को लेकर खबर सामने आई है। इस पोस्टिंग और प्रमोशन आदि को लेकर सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा इसकी अधिसूचना जारी की जा चुकी है, जिसके तहत कई जिलों के डीडीसी और कई एसडीओ बदले गए हैं, जिसमें पश्चिम चंपारण के बंदोबस्त पदाधिकारी श्री सुरेश चौधरी को ट्रांसफर करके अगले आदेश सचिव पंचायती राज विभाग पटना Bihar के पद पर स्थापित किया जाएगा। किशोर चौधरी को अपने समाहर्ता सह जिला लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी बक्सर को स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक संयुक्त सचिव राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग Bihar पटना के पद पर स्थापित किया जाएगा। इसके साथ ही और भी कई अन्य अधिकारी रहे जिनके ट्रांसफर और प्रमोशन की खबर सामने आई है। नियोजित शिक्षकों के लिए सक्षमता परीक्षा की जारी हुई तिथि। नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए शिक्षा विभाग द्वारा फैसला लिया गया था कि इनकी सक्षमता परीक्षा ली जाएंगी। अब इस सक्षमता परीक्षा की तिथि भी जारी की जा चुकी है। जारी हुई तिथि के मुताबिक परीक्षा 26 फरवरी से लेकर 13 मार्च तक ऑनलाइन माध्यम से ली जाएंगी। वहीं इस परीक्षा के लिए आवेदन करने की तिथि एक फरवरी से 15 फरवरी तक निर्धारित की गई है। शिक्षक अभ्यर्थियों को 5 से 16 फरवरी तक अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। जो अभ्यर्थी अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड करेंगे वे जिला कार्यक्रम पदाधिकारी द्वारा वेतन भुगतान पंजी से सत्यापित करवा लेंगे। उसके उसके बाद इसे 16 फरवरी तक भौतिक हस्ताक्षर के बाद अपलोड कर दिए जाएंगे। यह परीक्षा Bihar विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा आयोजित करवाई जाएगी। परीक्षा के लिए मार्गदर्शिका जारी किए जा चुके हैं। बता दें कि आवेदन करते समय आपको आधार कार्ड, मैट्रिक प्रमाण पत्र, टीईटी, एसटीईटी, सीटीईटी उत्तीर्णता प्रमाण पत्र, शैक्षणिक और शैक्षणिक प्रमाण पत्र और नियोजन इकाई द्वारा जारी की गई नियुक्ति पत्र को अपलोड करना जरूरी होगा। साथ ही आवेदन करते समय तीन जिलों का विकल्प रखना अनिवार्य है। Bihar की महिला पुलिसकर्मियों को जल्द मिलेगी राहत। प्रदेश में मौजूद महिला पुलिसकर्मियों को Bihar सरकार द्वारा बड़ी राहत देने की तैयारी की जा रही है। दरअसल महिला पुलिसकर्मी के लिए पुलिस मुख्यालय द्वारा नई तबादला नीति बनाई जा रही है। अब इस नीति के तहत अब इन्हें मनचाही पोस्टिंग मिल सकती है, यानी अब वे Bihar के जिस जिले में चाहें वहां अपनी पोस्टिंग आसानी से ले सकते हैं। कई बार देखा गया है कि महिला पुलिसकर्मियों को ड्यूटी पर जाने और परिवार के बीच संतुलन बनाने व बच्चों के देखरेख में जैसे कई मामलों में परेशानी का सामना करना पड़ता है। इस तबादले के प्रावधानों पर एडीजी जितेंद्र सिंह गंगवार विचार कर रहे हैं। हालांकि अंतिम फैसला उच्च स्तर पर ही होगा। इस प्रावधान के मुताबिक महिला पुलिस कर्मियों को तीन स्थानों का चयन करने का मौका दिया जाएगा। इन जिलों में वे अपनी पहली, दूसरी और तीसरी प्राथमिकता बताएंगी। हालांकि यदि किसी महिला पुलिस कर्मियों के पति पुलिस विभाग में ही कार्यरत हैं तो उन्हें उसी जगह पर पदस्थापित करने के लिए प्रमुखता दी जाएगी।
Ayodhya के लिए Muzaffarpur सहित उत्तर Bihar से चलने वाली Aastha train का ये रहा रूट। Bihar में Ayodhya जाने वालों के लिए अच्छी खबर है। दरअसल रेलवे बोर्ड राम भक्तों के लिए बड़ी सौगात लेकर आया है। खबर आई है कि Muzaffarpur सहित North Bihar से छह ट्रेनें Ayodhya से चलाई जाने वाली है। ये सभी ट्रेनें Muzaffarpur नरकटियागंज के रास्ते ही जाएंगी। वहीं जो Aastha ट्रेनें पटना से होकर चलेंगी उनके रूट Muzaffarpur, मोतिहारी, बेतिया, नरकटियागंज होकर रहेंगे। एक पाँच दो शून्य एक पैसेंजर ट्रेन को आस्था स्पेशल के रूप में बरौनी से कटरा तक विस्तार मिला है। यह ट्रेन पाटलिपुत्र से नरकटियागंज के बीच चलती है, लेकिन 9 फरवरी से विस्तार के बाद बरौनी से कटरा तक के लिए चलाई जाएंगी। वहीं 16 फरवरी को कटरा के लिए शून्य पाँच दो नौ पाँच Muzaffarpur Katra Muzaffarpur Aastha special train खुलेंगी। इसके अलावा 12 फरवरी को शून्य पाँच पाँच छः तीन Aastha स्पेशल ट्रेन समस्तीपुर से कटरा के लिए खुलेंगी और 14 फरवरी को वापसी में आएंगी। फिर महसी से कटरा के बीच चलने वाली शून्य पाँच पाँच आठ एक Aastha स्पेशल ट्रेन तेईस फरवरी को महसी से खुलेगी और 25 फरवरी को वापस होगी। इसके अलावा मोतिहारी में कटरा के बीच चलाई जाने वाली शून्य पाँच पाँच आठ तीन Aastha स्पेशल ट्रेन मोतिहारी से 26 फरवरी को चलेगी और कटरा से 28 फरवरी को वापस होगी। आज होने वाली कैबिनेट बैठक की बढ़ी तारीख। आज नीतीश कैबिनेट की बैठक होने वाली थी, लेकिन किसी वजह से इस बैठक को आज टाल दिया गया है। वहीं अब इस बैठक के लिए कैबिनेट विभाग द्वारा नई तारीख जारी की जा चुकी है। जारी हुए पत्र के मुताबिक अब यह बैठक 25 जनवरी को सुबह साढ़े ग्यारह बजे आयोजित की जाएगी। यह बैठक पटना में मुख्य सचिवालय स्थित मंत्रिमंडल कक्ष में होनी है। बता दें कि इन दिनों लगातार एक के बाद एक कैबिनेट बैठक में जन कल्याण और विभाग को उद्योग क्षेत्र में एक नई दिशा में पहुंचाने के लिए कई बड़े फैसले लिए गए थे, ताकि प्रदेश के लोगों के लिए रोजगार के अवसर खुल सकें। लेकिन अभी तक यह खबर सामने नहीं आई कि आज होने वाली कैबिनेट बैठक को अचानक क्यों टाल कर तारीख बढ़ा दिया गया है। प्रदेश के इन चार विश्वविद्यालयों में नए कुल सचिवों की हुई नियुक्ति। प्रदेश के चार विश्वविद्यालयों में नए कुल सचिवों की नियुक्ति राजभवन सचिवालय द्वारा की गई है। इन नए कुल सचिवों में डॉक्टर विनय कुमार को मगध विश्वविद्यालय का नया कुल सचिव बनाया गया है। वे इससे पहले एएन कॉलेज में इतिहास के प्रोफेसर थे। वहीं वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय में डॉक्टर विकास चंद्र नए कुल सचिव बनाए गए हैं। इससे पहले वे वनस्पति विभाग के एसोसिएट प्रोफेसर आरा के महाराजा कॉलेज में थे। उसके बाद ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय दरभंगा में प्रोफेसर विनोद कुमार ओझा को नए कुल सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। इससे पहले वे रसायन विभाग के एसोसिएट प्रोफेसर कटिहार के डीएस कॉलेज में थे। अब बात करें तिलका मांझी भागलपुर विश्वविद्यालय की, तो यहाँ डॉक्टर गिरिजेश नंदन कुमार नए कुल सचिव के रूप में चुने गए हैं। बता दें कि इन कुल सचिवों की अधिसूचना राज्यपाल और कुल कुलाधिपति राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के निर्देश पर जारी की गई है। Subhash Chandra Bose जयंती के अवसर पर CM Nitish ने दी भावभीनी श्रद्धांजलि। आज नेताजी Subhash Chandra Bose की जयंती है। इस अवसर पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उन्हें नमन करते हुए भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित की है। इस राजकीय जयंती समारोह का आयोजन पटना के गांधी मैदान के दक्षिणी पूर्व कोने पर स्थित सुभाष पार्क में किया गया था। इस दौरान CM Nitish ने Subhash Chandra Bose के आदमकद प्रतिमा पर पुष्पांजलि अर्पित की। CM Nitish के साथ साथ डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव और Bihar सरकार में मौजूद कई मंत्री मौजूद रहे।
मौके पर ही राज्यपाल भी उपस्थित दिखे। इस दौरान Bihar राज्यपाल ने संयुक्त सशस्त्र बल की सलामी ली और एनसीसी कैडेट और स्काउट गाइड के परेड का निरीक्षण किया। साथ ही सभी Bihar गीत एवं देशभक्ति गीत के कार्यक्रम में भी शामिल हुए। जिलाधिकारी चंद्रशेखर और शिक्षा विभाग ठंड में स्कूल खोलने के मामले में हुए आमने सामने। पटना के जिलाधिकारी चंद्रशेखर सिंह ने ठंड की वजह से जिला के स्कूलों को बंद करने के आदेश दिए थे, लेकिन शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव इस मामले में उनका विरोध कर रहे हैं। उन्होंने सभी स्कूलों को खोलने के आदेश दिए थे और पत्र भी जारी किए, लेकिन अब जिलाधिकारी चंद्रशेखर ने इसका विरोध किया है। साथ ही स्कूल खोलने संबंधी पत्र को गैर कानूनी और अप्रासंगिक करार दिए दिया है। वहीं इस मामले पर माध्यमिक शिक्षक निदेशक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव ने पटना के जिला शिक्षा पदाधिकारी को कड़क निर्देश देते हुए पत्र लिखा है। इस पत्र में उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि किसी भी विद्यालय को बंद करने से पहले विभागीय अनुमति लेनी जरूरी है। यदि आपने ऐसा नहीं किया है तो जिले के सभी स्कूलों को खुला रखने की कार्रवाई सुनिश्चित करें। पत्र में सीधे तौर पर जिलाधिकारियों द्वारा स्कूल बंद करने के आदेश को चुनौती दे दी गई है। भ्रष्टाचार मामले में Amit Lodha को हाईकोर्ट से झटका। Bihar कैडर के आईपीएस Amit Lodha पर भ्रष्टाचार के मामले दर्ज हैं। अब इस मामले पर क्रिमिनल रीट याचिका को पटना हाईकोर्ट ने खारिज करते हुए उनके खिलाफ दर्ज भ्रष्टाचार के मामले में दर्ज प्राथमिकों को खारिज करने से इनकार कर दिया है। वहीं इस मामले की जिम्मेदारी अब जांच एजेंसी एसवीयू को सौंपी गई है। साथ ही जस्टिस राजीव रंजन प्रसाद ने निर्देश देते हुए कहा है कि छह महीने के भीतर अनुसंधान को तार्किक अंत तक लाएं। अदालत का मानना है कि यह जांच निष्पक्ष तरीके से होनी चाहिए। बता दें कि Amit Lodha पर आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने और भ्रष्टाचार के कई मामले दर्ज हैं। इस मामले में अवैध रूप से निजी व्यापार को आगे बढ़ाने और उसमें शामिल होकर अवैध कमाई करने के साथ ही सात करोड़ रुपए की संपत्ति अर्जित करने जैसे मामले शामिल हैं, जबकि कानूनी स्रोतों के मुताबिक उनकी आय दो करोड़ से अधिक नहीं होनी चाहिए थी। राज्यपाल से मुलाकात के लिए CM Nitish पहुंचे राजभवन। Subhash Chandra Bose जयंती में शामिल होने के बाद CM Nitish अचानक से राज्यपाल से मुलाकात के लिए राजभवन पहुंचे। इस दौरान CM Nitish के साथ साथ डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव और वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी भी मौजूद दिखे। राज्यपाल में से इन सभी की करीब 40 मिनट तक बातचीत चली। हालांकि इस दौरान सभी ने मीडिया से दूरी बनाई रखी। मीडिया में चल रही खबरों के मुताबिक यह मुलाकात कई विश्वविद्यालयों में नए कुलपति के नियुक्ति को लेकर थी। इन्हें इन्हीं मुद्दों पर चर्चा भी हुई है। वहीं आज Subhash Chandra Bose जयंती के अवसर पर डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने सोशल मीडिया एक्स पर कुछ पोस्ट शेयर किए हैं, जहां उन्होंने लिखा है कि आजाद हिंद फौज के संस्थापक महान स्वतंत्रता सेनानी नेताजी Subhash Chandra Bose जी की जयंती पर आयोजित राजकीय समारोह में उनकी आदमकद प्रतिमा पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि अर्पित की है। भारत जोड़ो यात्रा में शामिल होकर नीतीश इंडिया गठबंधन के एकजुटता का देंगे संदेश। Bihar में दो चरणों में राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा आयोजित होने वाली है। Bihar में यह यात्रा उनतीस जनवरी को प्रवेश कर जाएगी। कांग्रेस की तरफ से इस यात्रा में राहुल गांधी के साथ नीतीश कुमार को भी शामिल होने का न्योता दिया गया है, लेकिन उससे पहले काफी चर्चा थी कि नीतीश कुमार एनडीए में शामिल हो सकते हैं, लेकिन Ayodhya में प्राण प्रतिष्ठा समारोह में निमंत्रण मिलने के बाद भी इंडिया गठबंधन के कोई सदस्य शामिल नहीं हुए, जिसमें नीतीश कुमार भी शामिल थे। नीतीश कुमार भी इस समारोह में नहीं गए थे।
जिसके बाद उनके एनडीए में शामिल होने की चर्चा पर विराम लग गया है। साथ ही कांग्रेस के Bihar मीडिया कमेटी के चेयरमैन द्वारा भारत जोड़ो यात्रा को लेकर बताया गया कि जब यात्रा 30 जनवरी को पूर्णिया में होगी तब राहुल गांधी विशाल रैली को संबोधित करेंगे और रैली में Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी शामिल होंगे। उन्होंने बताया कि इससे इंडिया गठबंधन की एकजुटता का संदेश भाजपा को मिलेगा। 4 फरवरी को Bihar के बेतिया में पीएम मोदी का दौरा। आने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर सभी राजनीतिक दल अपनी अपनी तैयारियों में लग चुके हैं। इसी कड़ी में जहां एक तरफ राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा Bihar में उनतीस जनवरी को प्रवेश करेगी, तो वहीं बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा भी 30 जनवरी को कटिहार में जनसभा को संबोधित करने वाले हैं। ठीक इसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का दौरा 4 फरवरी को बेतिया में प्रस्तावित है। हालांकि यह दौरा 27 जनवरी को ही प्रस्तावित था, जिसे बढ़ाकर 4 फरवरी कर दिया गया है। चर्चा है कि Bihar आने के साथ ही प्रधानमंत्री प्रदेश के लोगों के लिए बड़ी सौगात लेकर आने वाले हैं, जिसमें इस दौरे के साथ ही अरबों और करोड़ों रुपए की योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास होना है। मिली जानकारी के मुताबिक आने वाले चुनाव अधिसूचना जारी होने से पहले ही पार्टी 25 जनवरी को 10 बड़ी रैलियां आयोजित कर सकती है। इस रैली में बीजेपी के कई बड़े दिग्गज नेता जैसे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, गृह मंत्री अमित शाह जैसी हस्तियां भी शामिल होने वाली हैं। रालोजद के Upendra Kushwaha ने एनडीए के 40 सीटों पर जीतने का किया दावा। रालोजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष Upendra Kushwaha बीते ही दिनों गोपालगंज पहुंचे थे। यहां आते ही उन्होंने प्रदेश उपाध्यक्ष अरविंद कुमार के आवास पर कई कार्यकर्ताओं से बातचीत की। इस दौरान उन्होंने पत्रकारों को संबोधित करते हुए विपक्षी पार्टी को लेकर प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि विपक्ष के लोगों की जमीन पूरी तरह से खिसक चुकी है, कहीं कुछ है नहीं। वहीं पीएम मोदी की चर्चा करते हुए उन्होंने कहा कि देश भर में अभी नरेंद्र मोदी जी का कोई मुकाबला नहीं है। लोकसभा चुनाव में एनडीए की जीत होगी। आगे उन्होंने दावा करते हुए कहा कि देश भर में और Bihar में 40 में से 40 सीट हम लोग जीतेंगे। सीट शेयरिंग का कोई मामला नहीं है, सारी चीजें समय पर आ जाएंगी। वहीं आज पटना के श्री कृष्ण मेमोरियल में रालोजद की तरफ से कर्पूरी ठाकुर की जयंती मनाई जा रही है। इस आयोजन को लेकर पार्टी द्वारा दावा किया गया था कि पूरे Bihar भर से बीस हजार से भी अधिक कार्यकर्ता शामिल हो सकते हैं। रवि शास्त्री और शुभमन गिल को आज बीसीसीआई करेगा सम्मानित। आज का दिन भारतीय क्रिकेट टीम के लिए काफी महत्वपूर्ण होने वाला है। दरअसल भारतीय टीम के पूर्व कोच रवि शास्त्री को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड और शुभमन गिल को cricket of the year award से बीसीसीआई सम्मानित करने वाला है। यह आयोजन इससे पहले वर्ष 2019 में देखने को मिला था। इस कार्यक्रम के दौरान भारतीय और इंग्लैंड की टीम मौजूद रहेंगी। बता दें कि बीते 12 महीनों में टीम इंडिया के ओपनर रहे शुभमन गिल ने शानदार प्रदर्शन दिखाया है, इसलिए आज उन्हें साल के सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार से सम्मानित किया जा रहा। वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे तेज 2000 रन बनाने वाले खिलाड़ी अब शुभमन गिल हो चुके हैं। उन्होंने 5 शतक इस पूरे साल में बनाए हैं। वहीं दो बार भारतीय टीम के रवि शास्त्री कोच रह चुके हैं। पहली बार साल 2014 से 2016 तक वे टीम निदेशक के रूप में टीम से जुड़े रहे, तो वहीं दूसरी बार वे 2017 से 2021 तक। इस दौरान टी ट्वेंटी विश्व कप तक मुख्य कोच के रूप में रवि शास्त्री ने मुख्य भूमिका निभाई थी। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी मंगलवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए जा चुके हैं। जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपये और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपये मिल रहा है। Muzaffarpur में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य सात रुपये और डीजल चौरानवे दशमलव सात नौ रुपये मिल रहा है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच छः रुपये है और डीजल पंचानवे दशमलव दो पाँच रुपये मिल रहा है। गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छः एक रुपये है और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव तीन एक रुपये है। दरभंगा में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपये है और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव छः पाँच रुपये मिल रहा है। किशनगंज में पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पाँच रुपये और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपये है। मधुबनी में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव सात सात रुपये है और डीजल पंचानवे दशमलव चार चार रुपये है। भोजपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव आठ सात रुपये है और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव छः तीन रुपये है। समस्तीपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव छः शून्य रुपये है और डीजल चौरानवे दशमलव तीन पाँच रुपये है। सिवान में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव छः सात रुपये और डीजल चौरानवे दशमलव सात नौ रुपये है। पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात एक रुपये है और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव तीन नौ रुपये है। वैशाली में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव छः तीन रुपये है तो वहीं डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव चार शून्य रुपये है। औरंगाबाद में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव आठ चार रुपये है और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव पाँच तीन रुपये है। आखिरी में बात करें बांका की तो यहाँ पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ रुपये है और डीजल चौरानवे दशमलव सात तीन रुपये है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है अनवर करीम खान, गोनर सम अनवर करीम खान, गोनर शर्मा, अमित कमाल हसन, नौसाद रजा, धनंजय कुमार, रवि कुमार राम, संजीत कुमार सुमन, आर के राणा, मनोवर आलम, पुष्पक कुमार, छोटू राजा, नवल किशोर झा, मोहम्मद साकिर हुसैन, सुशील कुमार, धर्मेंद्र कुमार, बाबूलाल मरांडी, रंजीत मिश्रा, उमेश ऋषिदेव, गौरव यादव। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, Subhash Chandra Bose के व्यक्तित्व पर आपकी क्या राय है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।